हम बात कर लेते हैं लक्षमी बाय जी से जी मैम बहुत्-बहुत स्वागत है आपका नमस्ते मों जी नमस्कार मैम, स्वागते लक्षबी जी आपका बहुत बहुत जाहिद हम पुराने पेशन्ट है जी जी अच्छा तो अभी पहले तो हम ये गौंश्या खाए हैं जेड़ तो आराम हो गया है थोड़ी बहुत है या इसी कामधन्दे में होता है कजी साल और दूसरी बार फिर हमने पी केर खाए थे याने पेट साप नहीं होता था उसके लिए उसको भी खाए है फिर अभी हमने एक दिनर फोन में देखे तो थी वह अन्नमक जैतुन मंगाए और घरेलुन उसका याने धन्या आजवाई जीरा साव तो चब बिला के और बनाए थे उसको हमने ये ख़ता तक के खाए जीरे को भरा भरा सा लगता है और खुल के पेशाब नहीं होता हमको ठीके माम और तीसरा सवाल और है हमारी लड़की है बद्टी साल्की है तो तो उसको हात में छोते-छोते सब गाठा गए है और वो खैल रहा है वो चरीर में बस ठीकिए जीकिए जो नुश्वा आ दे दिया और महरास की महिलाओं को मैंने देखा बहुत महनती होती है तो बहुत महनत ना करे कुछ दिन जब तक आप इलाज कर रहे हैं मैंने बहुत ही महनती पाया मैं महरास में 20-25 साल रहा हूँ और मुझे लोग महरास ते ही जाने हैं तो मैंने वहां की महिलाओं को देख उसमें मेहनत कम करें और जाड़ों पहुंचा तो बिलकुल ना करें और वेस्टन टॉालिट इस्तेमाल करें ये आपके लिए हिदायत और पेशाब किसी को कम आ रहा हो तो उसको सबसे पहले अपना ये इलाज करना चाहिए कि पानी धाई से तीन लीटर रोदाना पीने लगे और उसके बावजूद भी कम आता है तो फिर आप वैसे तो इससे ठीक हो जाता है तो फिर आप नमक जैतुन एक चुटकी ज्यादा लिया करें इससे फिर फूब पिशाब आएगा और इंफेक्शन दूर होता है और जिस बच्ची के गांटे हैं उसके लिए एक चुटकी खाने का सोड़ा एक चुटकी नमक जैतुन पाने मिलाकर कमसकम एक बार उसे जरूर पिलाया करें और बाकि जो इलाज करना चाहें करते रहें यह उसको जरूर दिया करें उसको भी फाइदा होना मुम्किन है मुझपन अगर से धीरत जी है हमारे साथ स्वागत है आपका नमस्कार मेडम जी नमस्कार सर यह बालो में समच्छा है जी इसके इंडी जाती जी बालो में हाज यह कापी समय से दवाई खा रहे जाए आप कहां से जी कौन सी दवाई सपिस्तान और इस नमस्के फादा हो जाए जी मैं बस तूब दुधि बहुत सारे निसके बताता हूँ और किसी को कुछ लग जाता है किसी को कुछ तो सपिस्तान और अन्ब अलसी वाला नस्का आपको काम कराता है और लोग सोच रहे हैं कि क्या नुस्खा है यह तो बता रहता हूँ जो लोग नए जुड़े होंगे देख रहे होंगे कि सपिस्तान सो गिराम उन्नाव सो गिराम अलसी सो गिराम और तीज गिराम पीपल है उन्नाव की गुठली निकाल कर पहिक दें और इसको पाउडर बनाके एक चमच सुबा खाली पेट गरम पानी ये चाय के साथ लेने से और एक चमच रात को गरम पानी ये चाय के साथ लेने से ये फाइदे होते हैं कि आदमी के बालों में फाइदा होता है आदमी की खांसी में फाइदा होता है नजला जुकाम कफ बल्गम में और इमुनिटी में फायदा होता असल में इमुनिटी जिसकी ठीक उसके सारे रोग अच्छे तो यह उसका आप ले रहे हैं लेते रहे हैं जिससे फायदा है और छह साथ पहिने तक ले तो फायदा मोगी है कि गाजीपूर से हैं गीता जी स्वागत है आपका नमस्कार मैं इस बात कर लीजिए थोड़ा तेज अबात कीजिए मैं कि जी बताएं कि हाम मैं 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 बोलिये आ नमस्टे राकिन साव जैहिन स्वागत आपका बताई क्या सवाल है कि मेरी दवा एक साथ से मतलब 6 जनरी से मैं गौंसिया ले रही हूं तिन सो ग्राम मेरा गौसिया हो गया है, और यह मैं ऐ ले चुकी हूं, तो यह गौसिया खतम हो गया है, तो क्या मैं टी केश्च दो बार लों कि एक बार लों? यह पुछना है, और मेरी जाएने हाथ की अफुली एक तै के ही हो रहे हैं पता ने क्यों आशाँ, तबियत पाइदा शिरू हो गया आराम तो आराम तो बहुत है कि साथ लेकिन अभी पर उखने में दर्द करता है थोड़ा सा उचारी काज़र चलना होता है तो लड़ जाता है पर उखने में दर्द हो जाता है लेकिन आराम बहुत है पहले तो मैं चल नहीं पाती की लेकिन आराम तो यृल केयर और पी केयर, एक एक टाइंग चला हऑब दोनों, एक टाइम एक एक टाइम एक टी केयर चुड़ी भगवान कर लाक लाक षुक्र के आपको फाइदा चुरू गया अगर वजन जैदा हो तो वजन भी कम कर लीजे अपना आपके कद्स के अनुसार ही वजन होना चाहिए अपर डाक्टर से पूछिए कि आपके अंदर वजन कितना है और कितना होना चाहिए तो अक्सर वहिलाएं ज्यादा उमर में थोड़ी हेल्दी हो जाती हैं तो वजन कम करेंगे तो और जल्दी फायदा पूपकी नहीं आप ये खाते रहें ये जो कैप्सुल खा रहे हैं ये दो टाइम खाईए और जो गौंसिया है वो आदा आदा ग्राम एक टाइम खाईए बस आप बहुत जल्दी पूरी तरह अच्छे होने वाले पहले तो आप चलने लगे बगएर लाठी के भी ये बहुत मुबारक बात की बात है आपको सलामत हो और ये नुस्खा आप पहुंचा दीजे जहां तक पहुंचाना क्योंकि बेहसाब लोग हर घर में इन दर्दों से परिशान हैं और कोई दवा ने मिलती आपरेशन तक करा डालते हैं आ आप तोड़ा योगदान करें और आप शानुरोद है कि कोई भी अपने रिष्टेदारों में दर्द का मरीज ना छोड़ें जिस तक यह आप नुस्खा न पहुंचाएं और सुराइसिस के लिए आप सही नुस्खा ले रहें तोड़ा वक्त लगेगा साथाट महीने भी ल लोगे साथ तो और जल्दी फाइदा होना मुंकिन है लखना उसे हैं तहसीन जी स्वागत है आपका अस्तलम अलेकुम मैं वालेकुम अस्लाम मैं हम ठीक हैं आप कैसी है अल्हम अलेकुम है वालेसलाम जिन्दाबाद खेरियत है यहीन जी स्लाम अल्हम अल्हम अस्वाब खुल का थे दिल के लिए फैद्वान वान उता है तो फुल के लिए थी शुंद क्लिए जाता है। ठेके कोई वेखाना है। ल्कूस है। भश नतल गुटे है। यह नहीं परता दूसरे डॉक्टरों को दिखा है तो वो कहते हैं हड़ी मतलब वो है और इंजेक्शन लगेगा ठीक हो जाएगी लेकिन एक दो इंजेक्शन पी नहीं लगवाए हैं दूसरे थोड़ी सी राहत हुई थी फिर वो ऐसे उसी जगा पे आगी वो दरद बगर कु हो जाएगी नहीं अगर आप उसके बारे में जानते हो तो प्लीज उसके बारे में कुछ बता दीजी सीधे हाथ में अच्छी कांसी आदा इंच के बराबर उती हुई है तो खराब लगती देखने में जरत बगरा कुछ नहीं होती है लेकिन देखने में खराब लगती जो वो तोगता है कि ये क्या है, ये सी चालना थी, ठीक है माम, जी, अधिकी वो डॉक्टर का कोर्स भी अगर पूरा कर ले, तो शायद वो अच्छी हो जाए, अगर उससे फाइदा होगा था, तो फिर हो सकता है, तो पूरा कोर्स भी कर सकते हैं डॉक्टर के मताबिक, और एक य गरम गरम, इसपर बांद दे हैं, इतनी गरम एथिनी बरदाश्ट कर सके लेब बना लें एक हल्दी का, हल्दी का लेबशा बना के, वो यहां पर बांदे के, और गरम गरम रोटी इस पर रखकर बांदे, रात बर बंदने दे इसे, ऐसा आप वहफते बार करके देख लें अगर वो बैट गई तो बहुत अच्चा है ये तो उनका सवाल है और ये जो चुकंदर है इसकी तासीर गरम है और इसको खुन बनाने के लिए इस्तमाल किया जा सकता है जिन में खुन की कमी हो और दस्तावर भी है यानि ज्यादा इस्तिमाल से इसको पेट भी साफ होने लगता है और जब भी इसे इसे इस्तिमाल करें याद रखें कि इसको अगर एक गिलास जूस पी लिया जाए तो हमें पेशाव और लेट्टिंग दोनों सुर्ख रेंके आने लगते हैं तो घबराया नहीं जाए इसे ब फल गुलर एक फल है फूल भी है इसके तो ये काबिज बहुत होते हैं कब्स बहुत करते हैं जब भी इन्हें इस्तिमाल करें तो किसी भी मरद में इस्तिमाल करें मैं अक्सर इसमें इसके पत्ते या गुलर इस्तिमाल कराता हूँ पत्थरी के लिए तो ऐसी कोई चीज ले जिससे आपका हजम अच्छा रहे हजम होने वाली चीज भी कोई खाले जैसे सौफ खाले धनिया खाले या कोई भी दवा ले ले तब यह आपको पूरा फाइदा पहुंचा सकते है नेक्स्ट कॉलर है सतीश कुमार जी स्वागत है आपका हालो जी सर बताईए सवाल करिये मैं यहां से यूपी से जी मुझे इसकी इन में दिक्कत है मेरे हाथों में सुजन है और चंबडी खराब होगी एज कितनी है आपकी मेरी एजनी और तादीश परस ठीक है सार जी अधिक एक निस्वा तो है आपकी स्कीन के लिए और चंबडी की खराबी के लिए आप बना लें वो और इस्तमाल करें तीन-चार महीने लगाता रहा है अलसी तो यूपी वाले जानते ही हैं अलसी क्या होती है अलसी खरीद ले तो चारसो गिराम अलसी और क्योंकि उसमें कंकर पत्थर भी मिले होते ह साफ करके अलसी तीन-चारसो गिराम खरीद कर और हलका सा भूल कर पॉडर बना कर रख ले हलका सा भूलना ज्यादा नहीं अब ये अलसी आपको एक चमच खाना है सुबह खाली पेट और एक ये दो गिलास पानी ले उसमें एक चुटकी खाने का सोड़ा जो आपकी किचन म मीठा सोड़ा कहलाता है एक चुटकी खाने का सोड़ा मिला है और एक चुटकी नमक जैतुन नमक जैतुन असली नहीं ये नकली बहुत मिलता है काने का सोड़ा और अलसी तो आप आसानी से असली ले सकते हैं लेकिन नमक जैतुन नकली बहुत मिलता है ये वो नमक है जो सं सार में नमकीन नहीं होता और दिखने में नमक जैसा लगता है ये सो ग्राम खरीद ले एक चुटकी नमक जैतुन पानी में मिलाएं एक गिलास ये दो गिलास और एक चुटकी खाने का सोडा मिलाएं इस पानी से एक चमच अलसी खा लिया करें रोजाना एक बार या दो बार से पहले बाद में भी ले सकते हैं अगर दो पड़े तो यह आप लगाता तीर चार महीने इस्तमाल करें तो आपको फायदा मुम्मिन है